सर आप हमें ये बताइए, क्या GST ऑफिसर सारे एड्रेस पे आने वाले हैं, यानी कि क्या सब के सब जितने भी GST नंबर हैं all over India, across India, क्या सबकी GST की फिजिकल वेरिफिकेशन होने वाली है? तो दोस्तों जैसे ये न्यूज आई कि गवर्नमेंट ने जो है फेक रजिस्ट्रेशंस के लिए एक स्पेशल ड्राइव रखी है, यानी कि अक्रॉस इंडिया फेक रजिस्ट्रेशंस को आइडेंटिफाई किया जाएगा, उनको बंद किया जाएगा। तो इसके बारे में काफी सारे क्वेश्चंस मुझे आए कि सर आप पहले ये तो बता दो कि सर इसको आइडेंटिफाई कैसे करें, ये तो रूमर्स हर जगह फैल रहे हैं कि सबकी वेरिफिकेशन होने वाली है। तो वीडियो में पूरा दोस्तों डिटेल में समझाने जा रहा हूं कि पहली बात तो यह कि सबकी वेरिफिकेशन नहीं होने वाली है, बिल्कुल आपने सही सुना है। तो इसलिए वीडियो होने वाली है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो को आप एंड तक देखें और रिक्वेस्ट करता हूं आपसे हमेशा कि प्लीज वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे लाल बटन उसको दबा लें ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपको सबसे पहले मिले। नमस्कार, मैं deepak baisla आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा है तो अभी जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं, मैंने जो उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आपको डेली अपडेट मिलेगी फाइनेंस और टैक्सेशन से रिलेटेड। दोस्तों अब करते हैं मुद्दे की बात। देखिए GST की तरफ से जो ये मुहिम जारी हुई है 16 मई से लेके जो 15 जुलाई 2023, यानी कि दो महीने के लिए चलेगी ये फेक रजिस्ट्रेशन, जितने भी हमारे फर्जी फर्में हैं उनके अगेंस्ट में गवर्नमेंट ने मुहिम निकाली है। ये भाई आइडेंटिफाई करने के लिए पता करो फर्जी फर्म कौन सी है, यानी कि उन फर्म्स का पता करो जहां पे GST नंबर तो ले रखा है, फर्जी बिलिंग हो रही है, एग्जिस्टेंस नहीं है, ओनर एग्जिस्ट नहीं करता, तो इन सब बातों का पता करो और उसके बेसिस पे उस GST नंबर को कैंसिल करो और सस्पेंड करो। ये तो हम सबको पता है, लेकिन इसको आइडेंटिफाई कैसे किया जाएगा? लोगों के मन में अभी भी काफी सारी क्वेश्चन है, रूमर्स फैले हैं मार्केट में, बहुत ज्यादा अफवाह फैल रखी है कि क्या GST ऑफिसर सबके पास आने वाले हैं। गाइस आपको ये बात समझनी पड़ेगी। देखिए हमारे GST डिपार्टमेंट के पास ना तो इतने ऑफिसर्स हैं कि वो हर किसी GST नंबर का जा जाके फिजिकल वेरिफिकेशन कर सके, तो रिसोर्स की यहां पे मैं कहूंगा काफी कमी है। ऐसा नहीं कि हर एक इंस्पेक्टर या हर एक GST ऑफिसर आपके यहां पे आके सारे जितने भी all over across India GST number है सबकी आइडेंटिफिकेशन हो जाए, तो ऐसा तो पॉसिबल है नहीं। लेकिन फिर भी एक क्वेश्चन मन में आता है कि कैसे पता करें कि आइडेंटिफिकेशन कैसे होगी GST नंबर की कि ये फेक है कि नहीं है। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको लेके चलता हूं सीधा इंस्ट्रक्शंस पे, जो कि 4 मई 2023 को इंस्ट्रक्शन इशू करी थी सीबीआईसी ने, उसके बारे में। सो, जैसे कि आप देख सकते हैं कि पॉइंट नंबर 2 के अंदर मेंशन हुआ है आइडेंटिफिकेशन ऑफ फ्रॉडुलेंट GST. इसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, अगर आप इसको पूरा पढ़ते तो आपको दोस्तों समझ आएगा कि based on the data analytics and risk parameters. इसका मतलब डिपार्टमेंट अपने एंड से ये एनालाइज करेगा, डाटा के बेसिस पे एनालाइज करेगा जो उनके पास पूरा GST नंबर का डाटा है कि भाई इस पर्सन ने इतनी रिटर्न्स फाइल करी है, इतनी नहीं करी है, इसने GST पे करा है, नहीं करा है, और अगर पे किया है तो क्या जीएसटीआर 1 जीएसटीआर 3 भी मैच है नहीं है। तो इन सब डाटा एनालिटिक्स के बेसिस पे और कुछ रिस्क पैरामीटर्स के बेसिस पे ये आइडेंटिफाई किया जाएगा कि क्या इस फर्म को हम फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। दोस्तों पहला ये प्रोसेस है कि पहला प्रोसीजर यहां पे क्या रखा गया है कि पहले आइडेंटिफाई करेंगे कि इस GST नंबर की फिजिकल वेरिफिकेशन करनी है कि नहीं करा है। गाइस आपको ये समझना पड़ेगा कि ये पूरा एक प्रोसेस के थ्रू होने वाला है। ऐसा नहीं है कि कोई भी GST ऑफिसर आपके पास आ सकता है कभी भी, ऐसा नहीं होने वाला। एक प्रॉपर मैकेनिज्म में पूरा प्रोसीजर के थ्रू काम होने वाला है। अगर इंस्ट्रक्शंस को आप आगे पढ़ेंगे तो उसमें अच्छे से डिफाइन कर रखा है कि प्रॉपर एक जोनल ऑफिसर जो है वो अपॉइंट होगा, उसके नीचे टीम होगी, फिर वो उसको आइडेंटिफाई करेगी और उसके बेसिस पे जो आपका जुडिक्शन वाला ऑफिसर होगा उसके साथ उसको बताया जाएगा कि भाई इस GST को हमें लगता है कि ये फेक है या फिर ये सस्पिशियस, तो आप यहाँ पे जाके इसकी आइडेंटिटी या वेरिफिकेशन कर सकते हैं। यानी कि इस प्रोसेस के बाद आइडेंटिफाई होगा कि कहां पे फिजिकल वेरिफिकेशन करनी है। सो आपको घबराने की दोस्तों जरूरत नहीं है। आप इस चीज को ध्यान से समझेंगे ना कि इसमें लिखा हुआ है कि based on the data analytics and risk parameters. अब जैसे मैंने बताया कि डाटा एनालिटिक्स के बेसिस पे या फिर रिस्क पैरामीटर्स, अब वो कौन से रिस्क फैक्टर्स हो सकते हैं जिसके बेसिस पे GST डिपार्टमेंट को लग सकता है कि ये पर्सन फेक रजिस्ट्रेशन कर रखा है इसने या ये पर्सन एग्जिस्ट नहीं करता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर जो मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस कहता है, पहला ये कि ज्यादातर केसेस के अंदर जो फेक फर्म्स होती हैं, फेक रजिस्ट्रेशन होते हैं, उनके अंदर कैश में GST पे नहीं होता, यानी कि वो अपने इनपुट से सारा जो आउटपुट है उसको एडजस्ट कर देते हैं और पेमेंट एक्चुअल में कोई भी GST की नहीं होती है। सेकेंडली, आप कि आपने GST नंबर ले रखा है और आप अपना सारा काम कच्चे में कर रहे हो, GST नंबर वहां पे ले लिया, नील रिटर्न में फाइल कर रहे हो, GST में कुछ नहीं दिखा रहे, एक्चुअल में काम कर रहे हो आप, काम तो एक्चुअल में कर रहे हो, लेकिन GST नंबर आपने ले रखा है और आप सारा काम कच्चे में कर रहे हो, तो वहां पे भी पॉसिबिलिटी है, ये भी एक रिस्क पैरामीटर हो सकता है। तीसरा जो इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है कि आपकी जीएसटीआर 1 और जीएसटीआर 3 भी मैच नहीं कर रही, बहुत ज्यादा डिफरेंस वेरिएशंस हो रखते हैं, तो ये भी एक पैरामीटर हो सकता है। और इसके अलावा और भी अदर रिस्क पैरामीटर हो सकते हैं। अगर GST नंबर आपके पास है तो आप उसकी प्रॉपर फाइलिंग कर रहे हैं, GST अगर बनता है तो उसको पे कर रहे हैं। और ये जरूरी नहीं है कि अगर आपका GST का इनपुट पड़ा हुआ है और वो आपके पास ज्यादा एक्सेस में पड़ा हुआ है तो आपने कोई पेमेंट नहीं करी तो आपके पास GST ऑफिसर या आपका आइडेंटिफिकेशन हो जाएगी GST की, ऐसा जरूरी नहीं है। अगर है तो ऑब्वियसली आप तो पक, पक्के में काम कर रहे हो। अगर कोई इस, इसके बेसिस पे भी आपकी आइडेंटिफिकेशन होती है कि भाई आपके पास हमें GST की फिजिकल वेरिफिकेशन करनी है, तो आप तो रेडी हो, आपके प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन है, हर चीज अवेलेबल है, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। और इसके अंदर एक पॉइंट और ऐड करना चाहूंगा, इस इंस्ट्रक्शन में यह भी दोस्तों लिखा हुआ है कि ह्यूमन इंटेलिजेंस के बेसिस पे यह भी आइडेंटिफाई किया जाएगा कि हम इस GST को जो है फिजिकली वेरीफाई करेंगे या नहीं करेंगे। ह्यूमन इंटेलिजेंस का दोस्तों यहाँ पे मतलब है कि अगर आपके किसी जुडिक्शन ऑफिसर को, जिस भी जुडिक्शन ऑफिसर है GST का, उसको लगता है कि भाई ये इस एरिया में ये वाली फर्जी फर्में हैं, यानी कि ये फर्म फेक हो सकती है, तो सस्पिशियस हो सकती है, तो उसके बेसिस पे भी GST ऑफिसर चाहे तो वो उसको सेलेक्ट कर सकता है, आइडेंटिफाई कर सकता है उस GST नंबर को कि भाई हमें यहां पे जाके इसका जो है सर्च करनी चाहिए, फिजिकल वेरिफिकेशन करनी चाहिए। सो, इन दोस्तों इन सारे पैरामीटर्स को ध्यान में रख के GST ऑफिसर जो है आपके यहाँ पे आ सकता है आइडेंटिफिकेशन के लिए। लेकिन आपको घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो GST ऑफिसर्स जो है वो आप सभी के पास नहीं आने वाले, तो ये आपको समझना पड़ेगा।
सबके ये अफवाह बहुत फैली है मार्केट में, सर हमारे पास भी आने वाला है, सर हमारे पास भी आने वाला है। जैसे फ्रीलांसर्स जो है, आपको पता होगा कोविड के बाद से हर कोई घर, घर से आदमी काम कर रहे हैं, राइट। तो ज्यादातर केसेस के अंदर जो घर का एड्रेस है वो रजिस्टर्ड एड्रेस है सब लोगों का। तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। अगर आपका प्रॉपर रजिस्टर्ड एड्रेस है, आपका सर्विस का काम है, तो आपका प्रॉपर एक छोटा सेटअप आप वहां डाल सकते हैं। और सर्विस इंडस्ट्री के केस में अगर काम कर रहे हैं आप, प्रॉपर आप अपनी डॉक्यूमेंटेशन रखिए, इनवॉइसेस रखिए, एवरीथिंग आपके पास हैंडी होनी चाहिए। इवन अगर मैं बोर्ड की बात करूं तो अगर आपने बोर्ड नहीं लगाया हुआ तो उस केस में दोस्तों पेनल्टी तो लग सकती है। ऐसा नहीं है कि आपका फेक आपको प्रूव कर दिया जाएगा, नहीं, आपके ऊपर पेनल्टी लग सकती है पचास हजार रुपए तक की, जो भी एज पर GST लॉ के हिसाब से पेनल्टी लग सकती है आपके ऊपर मैक्सिमम, अगर आपकी कोई नॉन कंप्लायंस होती है। तो इससे लेकिन ये प्रूफ नहीं होता कि आपका फेक रजिस्ट्रेशन है। फेक रजिस्ट्रेशन का मतलब है कि भाई यहां पे फर्म एग्जिस्ट नहीं करती, पर्सन एग्जिस्ट नहीं करता, या फिर आप जो है फेक की जो बिलिंग है वो कर रहे हो, आपका स्टॉक वहां पे नहीं है, आपकी कोई फैक्ट्री वहां पे नहीं है, कोई आप वहां से सर्विस का काम नहीं कर रहे हो, सिंपल आप वहां से क्या कर रहे हो, सिर्फ बिलिंग का काम कर रहे हो। और गाइस ऐसा भी नहीं है कि GST ऑफिसर आएंगे, जैसे लेट्स सपोज एक इंडस्ट्रियल एरिया है तो वहां पे आके पूरी रेड पड़ जाएगी, भाई चलो हर किसी को आ, हम जाके आइडेंटिफाई करेंगे या फिजिकल वेरिफिकेशन हर किसी की होगी। ऐसा भी नहीं है, जैसे मैंने बताया एक प्रॉपर मैकेनिज्म, प्रॉपर जो प्रोसीजर है लॉ के हिसाब से होने वाला है, हर चीज जो है एक तरीके से सिस्टमेटिक वे में होने वाली है। और अकॉर्डिंगली अगर GST ऑफिसर अनसेटिस्फाई होता है या फिर आपके अगेंस्ट में नेगेटिव रिपोर्ट आती है, यानी कि फिजिकल वेरिफिकेशन हुई, वहां पे नॉन एग्जिस्टेंस पाई गई, फेक पाया गया, तो उस केस में आपका GST नंबर कैंसिल हो सकता है, सस्पेंड हो सकता है as per section 29 of GST act. That means ये है कि जो भी आपकी फिजिकल वेरिफिकेशन होने वाली है उसको आइडेंटिफाई करके ये पता लगना चाहिए कि भाई ये फेक फर्म है या फिर ये फर्जी फर्म है, फेक रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कर रखे हैं, नॉन एग्जिस्टेंस है, कोई पर्सन यहाँ पे एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता। तो दोस्तों डरने की जरूरत नहीं है, हर किसी के ऊपर फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं होने जा रही है। अगर गवर्नमेंट को लगता है बेसिस उन्होंने कुछ डाटा एनालिटिक्स करा, उन्होंने रिस्क पैरामीटर्स के बेसिस पे, ह्यूमन इंटेलिजेंस के बेसिस पे आइडेंटिफाई किया है आपका GST नंबर, तो उस केस में आपकी फिजिकल वेरिफिकेशन होगी। और मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि क्या क्या रिस्क पैरामीटर्स हो सकते हैं, किन बेसिस पे उनको लग सकता है कि नहीं यहां पे फेक काम हो रहा है, यहां पे फेक रजिस्ट्रेशन ले रखे हैं और यहां पे कोई बंदा एग्जिस्ट नहीं करता है। इसे दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज वीडियो को शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ, अपने ग्रुप्स के अंदर, टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप पे, ताकि ये पता लग जाए लोगों को। काफी कंफ्यूजन चल रही है, सब लोग डरे हुए हैं कि सर हमारे पास भी आने वाले हैं, हमारे पास भी आने वाले हैं। और इवन अगर आपके पास आने भी वाले, अगर आप एक लॉयल कस्टमर हो, लॉयल GST ट्रेडर हो या सर्विस में हो, मैन्युफैक्चरिंग में हो, तो आपको डरने की दोस्तों बात नहीं है। आप प्रॉपर अपनी डॉक्यूमेंटेशन रखिए, आप अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट से, प्रोफेशनल से बात करके जो है अपनी जो डॉक्यूमेंटेशन को पूरा कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी नॉन कंप्लायंस है तो उस केस में पेनल्टी लगने के चांसेस हैं, बट ऐसा नहीं है कि आप फेक काम कर रहे हैं। सो, आपको ये चीज समझनी चाहिए। सो, आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी क्वेरी, कुछ भी सजेशन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, हमारी टीम आप तक पहुंचकर इसका अप्लाई करेगी। और दोस्तों इस वीडियो ने आपको कुछ ना कुछ सोल्यूशन प्रोवाइड किया होगा, इसे दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल बटन को दबाएं ताकि ऐसे ही वीडियो आपको टाइम टाइम पे मिलती रहे। Thank you.